दोस्तों, आज हमारे पास है लेटेस्ट 2022 मॉडल Bajaj Pulsar NS 125 और ये इस समय मेरे हाथ में इसकी चाबी आप देख रहे हैं। ये जो कलर आप देख रहे हैं बहुत प्यारा कलर है, इसे फेरी ऑरेंज कलर कहते हैं और NS 125 के सबसे ज़्यादा सेलिंग कलर ये है, क्योंकि ये मैंने शोरूम वालों से पूछा तो उन्होंने बताया कि यही कलर उनका सबसे ज़्यादा बिकता है। लेकिन आप अपना फेवरेट कलर ज़रूर बताइएगा हमें और इस कलर के बारे में भी आप ज़रूर बताइएगा, ठीक है। आज की इस वीडियो में इसी के बारे में आपको बता दूं कि जितने भी भाई लोग हैं 2022 में प्लान कर रहे हैं Bajaj Pulsar NS125 लेने का, आप इस वीडियो को देखिए, आपके सारे डाउट्स मैं क्लियर कर दूंगा, On Road Price के साथ बताऊंगा ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएँ। तो शुरुआत करते हैं, बस आपसे एक गुजारिश है, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ अपनी तरफ से एक लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। और जितने भी भाई लोग मुझसे जुड़ना चाहते हैं, मुझसे किसी तरह की पर्सनल बात करना चाहते हैं तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी डेविड ट्रैवल जी पे फॉलो करके मैसेज वगैरह कर सकते हैं। मैं आपको शुरुआत में ही बता दूं कि इसका मॉडल सिर्फ आपको एक ही वेरिएंट मिलता है, जिसकी एक्स शोरूम प्राइस इस समय चल रही है 2022 में एक लाख पाँच हज़ार आठ सौ अट्ठारह रुपये, यानी कि one lakh five thousand eight hundred eighteen rupees इसकी एक्स शोरूम प्राइस चल रही है। कंप्लीट बाइक आपको एक लाख पच्चीस हज़ार से एक लाख तीस हज़ार यानी कि one lakh twenty five thousand to one lakh thirty thousand में कंप्लीट बाइक आपको देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे हम शुरुआत इसके सबसे पहले मीटर कंसोल से करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ऑरेंज लाइट आपको देखने को मिलती है अंदर और सेमी डिजिटल मीटर कंसोल मिलता है, मतलब डिजिटल और एनालॉग का कॉम्बिनेशन है। यहाँ पे फुली डिजिटल तो आपको नहीं मिलता, अदर कंपनियाँ बहुत सी ऐसी हैं जो 125 सीसी में ही फुली डिजिटल मीटर कंसोल दे रही हैं, लेकिन अभी भी यहाँ पे पल्सर फैमिली में एकदम रेगुलर डिज़ाइन वाला आपको स्पीडोमीटर मिलता है। और मेरे हिसाब से जो इन्फॉर्मेशन चाहिए वो आपको ठीक ठाक मिल जाती है। ओडोमीटर, ट्रिप मीटर, टाइम हो गया, फ्यूल इंडिकेटर हो गया और इसके साथ आरपीएम मीटर हो गया, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कुछ और भी इन्फॉर्मेशन इसमें ऐड की जा सकती हैं। लेकिन जितने भी पल्सर लवर हैं उन्हें यही स्पीडोमीटर बहुत स्पोर्टी और बहुत बढ़िया लगता है। फ्यूल टैंक की बात करूँ तो 12 लीटर का फ्यूल टैंक इसमें लगा हुआ है। लेफ्ट हैंडल साइड देखिए, passing switch, low beam, high beam switch, side indicator switch और आपको हॉर्न वगैरह लेफ्ट हैंडल साइड पे कंपनी प्रोवाइड करती है। क्लिप ऑन हैंडल बार है, राइडिंग पोस्चर आपका हल्का सा अग्रेसिव रहेगा, ठीक है। राइट हैंडल साइड पे देखिए आपको जो है इंजन किल स्विच और उसके नीचे आपको सेल्फ स्विच कंपनी प्रोवाइड करती है। मैं आपको माइलेज बता दूँ NS 125 का, जरा गौर से सुनिएगा। अगर आप इसे जो है सिटी वगैरह में चलाते हैं तो आप 50 तक का माइलेज इसमें निकाल सकते हैं और अगर आपकी राइडिंग क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है। और हाईवे पे चलाते हैं तो 50 प्लस माइलेज आपका मिलेगा, लेकिन अच्छी राइड पे, ठीक है। अगर आप आपकी राइड बहुत रफ है तो फिर आप तब आप 45 यानी 45 में ही लुढ़क जाएंगे। अब यहाँ पे इसका मेन हेडलैम्प और इसके साइड इंडिकेटर्स अभी आप देख रहे हैं। मेन हेडलैम्प में आपको हैलोजन बल्ब मिलता है, किसी तरह का एलईडी का इस्तेमाल कंपनी अभी तक नहीं कर रही है। इसमें साइड इंडिकेटर्स भी आपको 10 वाट के अम्बर बल्ब देखने को मिलेंगे और जो कि बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल हैं, टूटने वगैरह के चांसेस बहुत कम होते हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि कंपनी को एलईडी पे फोकस करना चाहिए। आपकी क्या राय है आप कमेंट में बताइएगा। आगे जो आपको डिस्क मिल रहा है ना, ये आपको मिलता है 240 यानी कि 240 एम एम का, और इसमें किसी भी तरह का कोई एबीएस आपको नहीं मिलता, लेकिन सीबीएस यानी कि कॉम्बी ब्रेक सिस्टम आपको देखने को मिलता है, जिसमें आप पिछला ब्रेक और अगला ब्रेक दोनों एक साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है।
कर सकते क्या हैं, कर ही सी बी एस में इसी तरह वर्किंग होता है। अगर आप पिछला ब्रेक लगाते हैं तो अगला ब्रेक भी साथ में काम करता है। आगे का जो आप टायर देख रहे हैं ना, इसकी साइज़ की बात करूँ तो ये आपको मिलता है लगभग एट्टी बाई हंड्रेड यानी अस्सी बटे सौ का, और ये आपको सेवनटीन यानी सत्रह इंच का ट्यूबलेस टायर लगा हुआ है। आगे जो सस्पेंशन आपको मिल रहा है ये टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है और मेन हेडलैम्प के नीचे आपको पोजीशन लैम्प्स मिलते हैं, जैसे कि एन एस वन सिक्सटी या फिर एन एस टू हंड्रेड में देखने को मिलता है। इसे हम सबसे छोटा बच्चा कहेंगे, बेबी एन एस कहेंगे, क्योंकि एन एस टू हंड्रेड सबसे बड़ी है, फिर एन एस वन सिक्सटी कम पावर और उससे कम पावर आपको एन एस वन ट्वेंटी फाइव में मिलेगी। अब कितनी पावर मिलेगी मैं आपको बता दे रहा हूँ। इसके इंजन की बात कर लेते हैं। Four stroke single cylinder two valve आपको air cooled engine company provide करती है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ one twenty four point four five यानी कि एक सौ चौबीस दशमलव चार पाँच सीसी का इंजन इसमें लगा हुआ है। मैक्स पावर आपको देखने को मिलेगी लगभग eight point eight two kilowatt, जिसे हम पीएस में कन्वर्ट करें तो लगभग 12 यानी कि 12 पीएस की मैक्स पावर और 11 ग्यारह न्यूटन मीटर का मैक्स टॉर्क आपको मिलेगा। ठीक है, पावर और टॉर्क को लेकर कोई शिकायत आप नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए पीछे जो आपको टायर और ब्रेक मिलता है, ब्रेक मिलता है 130 यानी कि 130 थर्टी एम का ड्रम। पीछे किसी भी तरह का कोई भी डिस्क का विकल्प अभी तक कंपनी नहीं देती है। और पीछे वाला जो टायर मिलता है वो हंड्रेड बाई नाइन्टी यानी कि सौ बटे नब्बे का मिलता है और सत्रह इंच का ट्यूबलेस टायर है। मैंने लगभग सारी चीज़ आपको बता दी। पीछे आप सस्पेंशन देखिए जो कि आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलता है। बहुत पहले की ये बात मैं आपको बता दूं, दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार उन्नीस में जो एन एस वन सिक्सटी आती थी ना, वो आपको एक लाख के अंदर मिल जाती थी, लेकिन अब 2022 में आपको एक लाख बीस या एक लाख तीस हज़ार के बीच में आपको एन एस वन ट्वेंटी फाइव मिल रही है। आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना ज़्यादा मतलब प्राइस इन्हेंस हुआ है, बाइकों के कारों के प्राइस कितने ज़्यादा बढ़े हैं। ठीक है, आपकी क्या राय है आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब मैं थोड़ा इस बाइक की लंबाई, ऊंचाई, ये सारी चीज़ आपको बता दूं। इस बाइक की जो लंबाई है वो दो हज़ार बारह एम एम है, इसकी जो ऊंचाई है वो एक हज़ार अठहत्तर एम एम है। इसका ग्राउंड क्लियरेंस काबिल तारीफ़ है वन सेवेंटी नाइन यानी कि एक सौ उन्यासी एम एम का इसका ग्राउंड क्लियरेंस है और सीट हाइट इसकी 805 यानी कि 805 की है। तो लेने से पहले ना आप टेस्ट राइड ज़रूर ले लीजिएगा। सीटिंग कंफर्ट की बात में लगे हाथ बता दूं तो जितने भी भाई लोग हैं ना, आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो राइडर होंगे ना उनके लिए मस्त वाली सीटिंग कंफर्ट मिलती है। आप एक लंबी दूरी भी इस बाइक से तय कर सकते हैं, लेकिन जो पीछे बैठेंगे उन्हें कुशनिंग थोड़ी सी हार्ड मिलती है, तो मतलब आपको अपने तशरीफ़ को थोड़ा आराम देना पड़ेगा थोड़ी थोड़ी दूर पर। ठीक है, चलिए ये सारी बातें हो गई। इस बाइक का जो वेट है ना, कर्व वेट यानी सूखा वेट है वो है वन फोर्टी फोर, एक सौ चौवालीस किलोग्राम की काफ़ी वेटेड बाइक है ये एक सौ पच्चीस सीसी सेगमेंट में, और फ्यूल वगैरह भरवा देंगे तो वेट और भी बढ़ जाएगा। ठीक है, तो मैंने लगभग सारी चीज़ आपको बता दी। प्राइस मैंने शुरुआत में ही बता दिया था। अगर आपके कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में हमसे पूछ लीजिएगा, या फिर मेरी Instagram ID David Rahul ji are पे आप हमें फॉलो करके डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। एन एस वन ट्वेंटी फाइव के बारे में मैं जाते जाते सिर्फ एक चीज़ बोलना चाहूँगा। इस समय स्क्रीन पर आप देखिए, ये एक छोटा सा अपडेट है, इसे मैं नहीं भी अगर आपको बताऊँ तो उससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि ये कुछ ऐसा अपडेट नहीं है जिससे आ, कोई फ़र्क पड़े। ठीक है, कंपनी का मन किया, कंपनी ने दे दिया। ठीक है, <laughs> कोई बात नहीं। चलिए अगली वीडियो में मैं मिलता हूँ, आप अपना ख्याल रखिएगा और जब भी चलिए हेलमेट का इस्तेमाल जरूर करिए, बिना हेलमेट के बाइक को राइड मत करिए। मेरे सभी दोस्तों को मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत।